हत्या के जुरुम में सजा काट रहे एक विक्ती ने पैरोल पर आकर पत्नी के साथ होटल में सुसाइट कर लिया परिजनों का कहना है कि सुनील अपनी पत्नी जोती के साथ अकेले में मिलना चाता था जिस कारण वे होटल गए थे पर शाम तक जब दोनों घर ना आये तो घरवालों ने उन्हें फोन करना शुरू कर दिया पर दोनों ने फोन नहीं उठाया चानबीन करने पर जब घर वाले शुकरवार सुबह होटल पहुचे और गेट को खोल कर देखा तो वपती फासी पर लटका मिला जबकी पत्नी का श्यव बिस्तर पर पड़ा मिला मिर्तकों की पहचान सुनील वद्वा और जोती वद्वा के रूप में हुई है पुलिस से मिली जनकारी के मुताविक 10 से 12 साल पहले कोतावली शेतर में व्यपारी तोताराम जैन के बेटे रिशब की पैसे के लेन देन में हत्या हो गई थी इसमें मिर्तक सुनील वद्वा और उसका साला कालू शामिल थे इस सत्यकान में ही सुनील उम्रकैत की सजा काट रहा था और वह पतनी से मिलने के लिए पैरोल पर आया था ताज़ा अपडेट्स के लिए अर्थपरकास ट्रीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें